नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस video में हम बात करने वाले हैं व्यू टैब के Immersive Reader के बारे में। पिछली video में हमने आपको व्यूज़ के सभी ऑप्शंस के बारे में बताया था और इस video में हम यहाँ पर Immersive Reader के बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पर टाइप किया is equal to R A N D rand command डाल करके हमने यहाँ पर पैराग्राफ इंसर्ट कर लिया। पैराग्राफ इंसर्ट होने के बाद हम यहाँ पर व्यू टैब के Immersive Reader पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा Column Width का। Column Width पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको चार अलग अलग ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा Very Narrow का। अगर आप Very Narrow पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो काफ़ी छोटा होकर के आपको दिखाई देगा, यानी इसकी जो विड्थ होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी और इसके बाद आप इसे यहाँ पर रीड कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम इसके दूसरे ऑप्शन की बात करें Narrow की, तो अगर आप Narrow वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं इसकी विड्थ थोड़ी सी और बढ़ जाएगी। इसी तरीके से जो हमारा तीसरा ऑप्शन है Moderate, Moderate पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसकी विड्थ और भी इंक्रीज हो जाएगी। इसी तरीके से सबसे लास्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें wide की, तो इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे ये वाइडली काफ़ी ज़्यादा इसकी कॉलम की विड्थ को इंक्रीज कर देगा। तो आप अपनी सुविधा अनुसार इसमें से किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट करके इसे आसानी से रीड कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो सेकंड ऑप्शन है वो है Page Color. Page Color पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन है नन, जिसमें बाय डिफॉल्ट ये नन रहता है। और अगर आप यहाँ पर सेकंड ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे यानी sepia का, तो इससे होगा क्या, इसके बैकग्राउंड का जो कलर होगा वो हल्का सा येलो में आपको दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर यहाँ पर तीसरा ऑप्शन यूज करते हैं आप inverse का, तो इसका जो बैकग्राउंड होगा वो आप देख सकते हैं ब्लैक कलर में आपके सामने यहाँ पर दिखाई देगा। और इसके बाद अगर हम यहाँ पर अगले ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Line Focus का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन नन है। इसको छोड़ते हुए जैसे हम यहाँ पर one line पर क्लिक करेंगे तो जहां पर भी आपका कर्सर होगा केवल उसी लाइन पर यहाँ पर फोकस दिखाई देगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर सेकंड पैराग्राफ के पहली लाइन पर क्लिक करते हैं और उसके बाद Line Focus पे जाकर के यहाँ पर one line पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ का जो पहली वाली लाइन है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर फोकसली आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके राइट साइड में आप देखेंगे आपको यहाँ पर एरो दिखाई देगा, जिसकी मदद से आप इसकी लाइन को यहाँ पर चेंज कर पाएंगे। यहाँ से आप इसे ऊपर कर सकते हैं और यहाँ से आप इसे नीचे क्लिक करके जा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने माउस से स्क्रॉल बटन को घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं ये एक एक करके आपको एक एक लाइन रीड करने के लिए रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर Line Focus में जाकर के three line को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने तीन लाइन पर फोकस होगा और आप आसानी से तीन तीन लाइन को रीड कर पाएंगे।
इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर फाइव लाइंस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आप एक साथ फाइव लाइंस को यहाँ पर आसानी से रीड कर पाएंगे। इसके बाद हम अगले ऑप्शन की अगर यहाँ पर बात करें तो वो है Text Spacing. अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं आपका जो भी word होगा उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको दिखाई देने वाला है, जिससे आप आसानी से एक एक स्पेलिंग को रीड कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप अगले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको देखेंगे अगला जो ऑप्शन है वो है Syllables का। Syllables पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो पैराग्राफ होगा वो एक वर्ड्स में डिवाइड हो जाएगा। यानी कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर तीन अक्षर हैं, डी ओ सी, यू और एम ई एन टी मेंट, यानी डॉक्यूमेंट। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आपका जो भी मैटर होगा यानी जो भी आपका पैराग्राफ होगा वो अक्षरों में डिवाइड हो जाएगा, यानी कि Syllables में डिवाइड हो जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रोवाइड्स हमारा दो अक्षरों में डिवाइड हो रखा है, प्रो और वाइड्स। इस पर अगर आप वापस से क्लिक करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट वापस से वैसा हो जाएगा जैसा ये पहले था। इसके अलावा अगर आप इसे लिसनिंग करना चाहते हैं तो अगला ऑप्शन आपके काम का है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देखेंगे जो अगला ऑप्शन है हमारा वो है Read Aloud का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक बटन दिखाई देगा और इस पर जैसे आप प्ले वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो ये आपको रीड करके बताएगा।
For example, you can add a matching color.
तो इस दोस्तों इस तरीके से आप इसे रीड भी करवा सकते हैं और आपको ये रीड करके सुनाएगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर क्लिक करके आपको दिखाते हैं।
Themes and styles also help.
इसे पॉज करना चाहें आप यहाँ से पॉज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको साउंड्स की काफी सारी सेटिंग्स भी दिखाई देंगी। इस पर आप क्लिक करके आप चाहें तो रीडिंग स्पीड को यहाँ पर इंप्रूव कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इसको इंक्रीज कर दिया और इंक्रीज करने के बाद अब हम आपको प्ले करके दिखाते हैं।
When we click design and choose.
तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा फास्टली रीड कर रहा है इसे। हम इसे वापस से कम करते हुए अब यहाँ पर आप इसके साउंड को भी चेंज कर सकते हैं। नीचे की तरफ क्लिक करके इसमें से आप किसी और साउंड को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट सुसैन को सेलेक्ट किया और उसके बाद हम यहाँ पर प्ले करते हैं।
The pictures, charts, and smart art.
तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर रीड भी करवा सकते हैं। इसके बाद आप क्लोज Immersive Reader पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा जैसा ये पहले था। तो दोस्तों इस तरीके से आप व्यू टैब के Immersive Reader का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये video पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।